तो गाइज अगर आपका भी ऐसा स्टेटस शो हो रहा है, ट्रांजैक्शन स्टेटस में आपको भी यहाँ पे सेटल दिखाई दे रहा है, तो अब आपको क्या करना है। अगर आपके साथ भी ऐसा हो गया है जब आप तत्काल टिकट बुक कर रहे हैं या फिर कोई भी टिकट बुक कर रहे हैं और आपको यहाँ पे आपका पेमेंट हो गया है और यहाँ पे अमाउंट सेटल दिखाई दे रहा है और आपका टिकट बुक नहीं हुआ है, तो आपको क्या करना है, आपका पैसा रिफंड होगा या फिर नहीं होगा, या फिर आपका टिकट बुक होगा या फिर नहीं होगा, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और चैनल पर नए तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा। तो दोस्तों मेरा नाम आसिफ और आप देख रहे हैं Ashif azad यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो गाइज़ कभी-कभी ऐसा होता है कि जब हम कोई तत्काल टिकट को बुक करते हैं और बुक करते हैं और पेमेंट करते हैं जैसे ही, तो हमारा पेमेंट हो जाता है और टिकट बुक नहीं होता है, कुछ भी लिखा नहीं आता है और यहाँ पे ट्रांजैक्शन स्टेटस में दिखाई देता है सेटल। जब हम इसको बैक कर देते हैं और फिर से ऑन करते हैं, लॉगिन करते हैं इसमें IRCTC अकाउंट में, तो यहाँ पे आपको एक पॉपअप ऑन होता है और यहाँ पे दिखाई देता है transaction status settled और ना ही हमारा फेल ट्रांजैक्शन दिखाता है, ना ही कैंसिल दिखाता है और ना ही बुक दिखाता है, मतलब कोई भी स्टेटस शो नहीं होता है। तो इसका मतलब क्या होता है, अब हमें क्या करना चाहिए, हमारा जो टिकट है वो बुक हुआ है या फिर नहीं हुआ है, या फिर मेरा पैसा जो कट गया है वो रिफंड होगा या फिर नहीं होगा, सारी जानकारी आपको बताने वाले हैं। दोस्तों चलिए मैं अपने IRCTC ऐप में लॉगिन करता हूं और आपको दिखाता हूं कि इसका मतलब क्या होता है। तो गाइज़ मैं यहां पे बैक कर लेता हूं और यहां पे अपना IRCTC rail connect app open करता हूं और ओपन करने के बाद मैं इसको लॉगिन कर लेता हूं। जैसे कि मैं यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक किया और यहाँ पे बायोमेट्रिक से मैंने यहाँ पे लॉगिन कर लिया है और लॉगिन करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि इसका मतलब क्या होता है। अगर आपके साथ भी ऐसा हो गया है, आपका भी transaction status settle दिखा रहा है, तो इसका मतलब क्या होता है। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले माई ट्रांजैक्शन पे यहाँ पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक चीज़ दिखाई दे रहा है, यहाँ पे देखिए फेल ट्रांजैक्शन लिखा है, तो आपको फेल्ड ट्रांजैक्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे उस टाइम सडनली यहाँ पे दिखाई नहीं देगा, मतलब दो चार मिनट के बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे दिखाई नहीं देगा, लेकिन आधा घंटे के बाद आपको यहाँ पे फेल्ड दिखाई देगा। अब दोस्तों मैं यहाँ पे इसको ओपन करता हूँ और इसका मतलब बताता हूँ कि क्या होता है कि जब भी हम कोई टिकट को बुक करते हैं तत्काल टिकट, तो वहाँ पे दो बॉक्स होता है जिसमें लिखा रहता है कंसीडर फॉर ऑटो अपग्रेडेशन और नीचे लिखा रहता है book only if confirm berth are allotted. तो दोस्तों हम क्या करते हैं, वहाँ पे कंफर्म बर्थ आर अलॉटेड पे क्लिक कर देते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि हमारा जो टिकट है वो जब हम बुक करते हैं और हमें सीट नहीं मिलता है, जब हमें सीट नहीं मिलता है कंफर्म, तो हमारा यहाँ पे नॉट बुक हो जाता है, मतलब यहाँ पे ट्रांजैक्शन जो आपका है वो सेटल्ड कर दिया जाता है और आपका कोई भी स्टेटस शो नहीं होता है, ना ही बुक का, ना ही नॉट बुकिंग का, ना ही कैंसिल का, मतलब कोई भी यहाँ पे शो नहीं होगा। तो इसका मतलब आपको समझ जाना कि आपका जो टिकट है वो बुक नहीं हुआ है। कभी-कभी क्या होता है, बहुत कम चांस होता है कि आधे घंटे के बाद आपको यहाँ पे स्टेटस शो होगा जिसमें आपको सीट भी मिल जाए। जी हाँ दोस्तों, आधे घंटे के बाद कभी-कभी ऐसा होता है कि यहाँ पे Transaction Settled के बाद आपका टिकट मिल जाता है, कंफर्म हो जाता है आपका सीट, मतलब आपका जो टिकट है वो सेटल होता है, अमाउंट भी सेटल होता है। और अगर कभी-कभी ऐसा होता है कि आपको टिकट कंफर्म मिल जाता है और नहीं तो आपको यहाँ पे लिखा आ जाएगा नॉट बुकड का, नॉट बुक का यहाँ पे लिखा आएगा, उसके बाद आपको नीचे देखना, दे, नीचे देखिए लिखा है ट्रांजैक्शन अमाउंट जितना भी लगा हो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। उसके नीचे पेमेंट स्टेटस में आपको दिखाई देगा पेमेंट रिसीप्ट फ्रॉम बैंक, ये आपको एक घंटे या दो घंटे के बाद दिखाई देगा। नीचे फेलियर रीज़न लिखा है, देखिए फेलियर रीज़न में लिखा है नो सीट अवेलेबल और यहाँ पे ट्रांजैक्शन ड्रॉप्ड। इसका मतलब ये हुआ कि आपको सीट नहीं मिला और आपने टिक लगा दिया था कि कंफर्म बर्थ अगर अलॉटेड हो तभी टिकट बुक हो और अगर नहीं हो तो मेरा टिकट जो है वो बुक नहीं हो। तो इसी कारण आपका जो ट्रांजैक्शन है वो सेटल होता है, ड्रॉप्ड हो जाता है। और इससे एक फ़ायदा ये होता है कि यहाँ पे देखिए नीचे लिखा है टोटल रिफंड अमाउंट, यहाँ पे जितना रुपये मेरा कटा है उस उतना ही रुपये टोटल यहाँ पे मेरा रिफंड हो जाएगा। मैंने जैसे ही पेमेंट किया था फ़ोनपे, पेटीएम या फिर डेबिट कार्ड, जिससे भी आप पेमेंट किए होंगे उसी बैंक अकाउंट में, उसी बैंक अकाउंट में आपका जो भी पैसा है वो रिफंड हो जाएगा, एक रुपये भी आपका नहीं कटेगा। तो इसका फ़ायदा ये होता है अगर आप वहाँ पे क्लिक कर देते हैं कंफर्म बर्थ आर अलॉटेड पे और आपका टिकट कंफर्म नहीं मिलता है तो आपका जो भी पैसा होता है वो रिफंड हो जाता है। अगर आप उस पर क्लिक नहीं करते हैं तो आपका वेटिंग बुक हो जाता है और कंफर्म नहीं होने के बाद आपका साठ रुपये कट जाता है और बाकी का पैसा रिफंड होता है। तो आपको घबराना नहीं है, अगर आपके साथ भी ऐसा हो गया है तो आप आधे घंटे तक इंतज़ार करिए, आधे घंटे के बाद आपको पता चल जाएगा कि आपका टिकट जो है कंफर्म बुक हुआ है या फिर नहीं हुआ है। और अगर नहीं हुआ होगा तो यहाँ पे नॉट बुकड का स्टेटस दिखाने लगेगा और आपका जो भी पैसा कटा हो आपके अकाउंट में रिफंड हो जाएगा। तो गाइज़ आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल पर तो सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।